आज हम आपको रिव्यू टैब के language ब्लॉक के सभी ऑप्शंस की जानकारी दे रहे हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपके Document में कोई पैराग्राफ या कोई लाइन किसी और भाषा में बदल जाए तो यह काम आप Ms Word के Translate Selection की मदद से कर पाएंगे। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि आपका पूरा का पूरा Document किसी और भाषा में Translate हो जाए तो उसके लिए आप Ms Word के Translate Document ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। आपको Google पर जाकर किसी भी डाटा को Translate करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। यह काम आप Ms Word में रहते हुए दिए गए फीचर Translate की मदद से कर सकते हैं। और Set Proofing Language की सहायता से चुने गए भाषा में यदि कोई गलती होती है तो यह ऑप्शन आपको Remember कराता है और आपकी गलती को दर्शाता है ताकि आप अपनी गलती सुधार सकें। Language Preference की सहायता से आप Ms Word के एप्लीकेशन की भाषा को बदल सकते हैं। जैसे यदि आप Ms Word के सभी ऑप्शन जैसे टैब, मेन्यू और ऑप्शन इन सभी को किसी और भाषा में बदलना चाहते हैं तो यह कार्य आप language Preference की मदद से आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए इन सभी ऑप्शन को प्रैक्टिकल तरह से समझते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Language ब्लॉक का यूज़ करने के लिए आपको जाना होगा रिव्यू टैब पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं language में आपको Translate और language के नाम से दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Translate ऑप्शन की। Translate ऑप्शन में आप देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Translate Selection का। तो इस ऑप्शन का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक पैराग्राफ को इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने रैंड कमांड चलाकर यहाँ पर कुछ पैराग्राफ इंसर्ट कर लिए हैं और इसमें से मान लीजिए मैंने पहले पैराग्राफ को यहाँ पर सेलेक्ट किया है और अब मैं इसको Translate करना चाहता हूँ किसी दूसरी भाषा में, तो उसके लिए हम यहाँ पर जाएंगे Translate ऑप्शन पर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है सबसे पहला ऑप्शन Translate Selection का। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर राइट साइड में ट्रांसलेटर के नाम से एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स में आप देखेंगे फ्रॉम में आपको इंग्लिश दिखाई दे रही है क्योंकि हमारी ये जो भाषा है वो इंग्लिश है, और नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको टू दिखाई दे रहा है और यहाँ पर टू में आपको हिंदी दिखाई दे रही है। यानी कि आप इस इंग्लिश को हिंदी में चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर कोई दूसरी language चाहते हैं तो आप इसके ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे। ड्रॉप डाउन पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारी लैंग्वेजेस मिलेंगी। जैसे आप देख सकते हैं ग्रीक हो गई, गुजराती हो गई, या फिर हौसा हो गई, इसी तरीके से हिंदी हो गई, और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस आपको यहाँ पे मिलेंगी।
इसी तरीके से आप किसी और भाषा में अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो उस भाषा को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे ही आप उस भाषा को यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो language थी वो यहाँ पर Translate हो चुकी है। तो फिलहाल हम इसे हिंदी में ही चेंज करेंगे। यहाँ पर हम हिंदी को सेलेक्ट करते हैं और हिंदी को सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप इंसर्ट बटन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इंसर्ट बटन पर क्लिक करते ही आपका जो पैराग्राफ था वो यहाँ पर Translate हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं हमारा जो सेलेक्ट पैराग्राफ था उसका ट्रांसलेशन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। इसी तरीके से मैं एक बार कंट्रोल जेड करके इसको वापस से इंग्लिश में convert कर देता हूँ और उसके जस्ट बगल में आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा Document का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने फ्रॉम में डिटेक्ट language आ रही है, यानी कि यहाँ पर आपने जो भी भाषा लिखी है वो भाषा ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद आप इसे जिस भाषा में Translate करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो मान लीजिए हम यहाँ पर हिंदी को ही सेलेक्ट करके रखते हैं और यहाँ पर हम Translate वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम Translate बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा Document ही हमारा हिंदी में Translate हो चुका है। तो इस तरीके से आप Ms Word में किसी भी भाषा को Translate कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो रिव्यू टैब पर जैसे हम क्लिक करेंगे इसके बगल में आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा language सेटिंग्स का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा Set Proofing Language. इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी लैंग्वेजेस मिलेंगी, जिसमें से यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री लैंग्वेजेस पर यहाँ पर ब्लू कलर का निशान आपको दिखाई देगा। सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है इंग्लिश इंडिया, दूसरा इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम और तीसरा इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट। यानी Ms Word में ये तीनों ही लैंग्वेजेस आपको बाय डिफॉल्ट दिखाई देंगी। इसके अलावा अगर आप किसी और भाषा को यहाँ पर डिफॉल्ट करना चाहते हैं तो आपको उस भाषा को सेलेक्ट करके यहाँ पर नीचे दिए गए ऑप्शन सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी ये जो language होगी वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेट हो जाएगी। इसी तरीके से आप देखेंगे आपको यहाँ पर दो ऑप्शन भी दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन है डू नॉट चेक स्पेलिंग और ग्रामर, यानी अगर आप इस वाले ऑप्शन पर टिक कर देते हैं तो इससे होगा क्या कि इन तीनों ही लैंग्वेजेस में अगर किसी भी तरीके का कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक होगा या किसी भी तरीके का कोई भी ग्रामर मिस्टेक होगा तो ये ऑप्शन उसको चेक नहीं करने देगा। इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पर डिटेक्ट language ऑटोमेटिकली का। तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा इन तीनों लैंग्वेजेस को। अगर आपने इन तीनों लैंग्वेजेस में कोई भी डाटा यहाँ पर लिखा हुआ है तो ये ऑटोमेटिकली उस language को यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा। तो इस तरीके से आप इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स यहाँ पर कर सकते हैं। हम फिलहाल इसके अंदर कोई भी सेटिंग्स नहीं कर रहे हैं, हम इसे कैंसिल कर रहे हैं। और उसके बाद हम वापस से language पर जा करके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा language प्रेफरेंस का, हम इसको सिलेक्ट करते हैं। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जिसमें set the office language preference का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा।
अब इस ऑप्शन का किस तरीके से यूज़ किया जाता है, मान लीजिए कि आप चाहते हैं आपके पूरे Document में, चाहे वो होम टैब हो चाहे वो इंसर्ट टैब हो, ये जितने भी ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं ये सभी ऑप्शंस आपको हिंदी में दिखाई दें, तो उसके लिए आपको वहाँ पर अपनी भाषा को इंस्टॉल करना होगा। तो उसे इंस्टॉल किस तरीके से करते हैं, मान लीजिए हम चले जाते हैं रिव्यू टैब पर और यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं language preference. Language preference select करने के बाद आप देखेंगे राइट हैंड साइड में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऐड अ language का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी language दिखाई देंगी। जिस भी language में आप अपने पूरे सॉफ्टवेयर को convert करना चाहते हैं उस language को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा और जिस भी language को आप सिलेक्ट करके इंस्टॉल वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके पूरे सॉफ्टवेयर की जो भाषा होगी वो यहाँ पे बदल जाएगी। तो फिलहाल हम यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी भाषा चेंज नहीं कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी भाषा को यहाँ पर बदलना चाहते हैं तो आपको language को सिलेक्ट करके सिर्फ यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करना होगा। तो ये बेसिकली कुछ समय लेगा और कुछ समय के बाद आपको अपने सॉफ्टवेयर को एक बार बंद करके दोबारा से ऑन करना होगा। जैसे ही आप दोबारा से ऑन करेंगे तो आप देखेंगे आपके सॉफ्टवेयर की भाषा यहाँ पर चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से आप Ms Word में language ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।